Hello students, welcome to the mind blowing platform of Physics Wallah. ये साथ रहे अमर, हमारा नाम है अक्सा कमर, मैं हूं आपकी इंग्लिश के मेंटोर और दोस्त। क्या हाल चाल मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का भाई? I hope you people are doing well. बढ़िया हो, मस्त हो, पढ़ाई अच्छी चल रही है तुम लोगों की, और जो भी पढ़ाया जा रहा है उसको ढंग से रिवाइज कर रहे हो। वीडियो को टू एक्स की ही स्पीड पे सही देख रहे हो तुम लोग। बस यही तो चाहिए हम लोगों को आप लोगों से। Cheat sheet series की भाई नेक्स्ट लेक्चर का टाइम आ गया है। adverb, adverb, अब adverb की बात हुई है तो भाई कंफ्यूजन तो थोड़ा सा बनता है बच्चों में। adverb, adverb जैसा कि नाम आपको बेटा सजेस्ट कर रहा है, ज्यादा कंफ्यूज मत हो। adverb बहुत ही बेसिक सा टॉपिक होता है, जैसा कि उसका नाम सजेस्ट कर रहा है कि वो काम कैसा हुआ है। वर्ब आपका काम होता है, ठीक। वर्ब आपका किसी काम को हम कहते हैं वर्ब, क्रिया, जो भी काम आपने किया उसको हम बोलते हैं वर्ब, ठीक। अब adverb, adverb, adverb क्या बता रहा है? वर्ब जो काम तुमने किया वो तुमने कैसा किया है। जैसे ma'am you teach very well, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। एक मिनट ट्रेंड चला था ma'am so beautiful so elegant just looking like a wow. तो उसमें PW little champs पे ना एक बहुत ही तगड़ी सी मैंने शॉर्ट्स डलवाई थी, रिकॉर्ड किया था मैंने। तो उसमें ना मैंने पूछा था part of speech, so beautiful so elegant. Beautiful और एलिगेंट तो आपका एडजेक्टिव हो जाता है, ठीक, क्योंकि वो किसी की विशेषता बता रहा है कि वो इंसान ब्यूटीफुल है, वो सामान कपड़ा ब्यूटीफुल है और एलिगेंट है। सो लगा दिया तो वो क्या कर रहा है, ब्यूटीफुल को भी भाई थोड़ा सा मॉडिफाई करके मतलब थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा है। adverb का काम ही बस यही होता है, वो थोड़ा सा चीजों को और एक्सप्लेन करता है कि भाई वो कैसा है, ठीक, वो आपको काम कैसा है। अक्सर जो आपका adverb होता है ना वो हमेशा बेटा एक टिप है याद रखना, एल वाई से खत्म होता है। बेसिकली ज्यादातर adverbs एल वाई से ही खत्म होते हैं, ज्यादातर जो आपके adverbs होते हैं। अब कुछ केसेस में नहीं भी खत्म होते, बट आपको अगर कभी भी ऐसा कंफ्यूजन हो एडजेक्टिव और adverb में तो ध्यान रखना adverb आपके अक्सर एल वाई से ही खत्म होते हैं बेटा, ठीक। जब आपको भाई ब्यूटीफुल के आगे लगा हो सो, तो समझ लो यार, जब सो लगा है मतलब ब्यूटीफुल तो ऑलरेडी एक शब्द है जो किसी की ब्यूटी की तारीफ कर रही है भाई, किसी की ब्यूटी को आप बता रहे हो, आप किसी की लुक को बोल रहे हो या किसी के सामान को बोल रहे हो बड़े सुंदर हो, बड़े सुंदर हो, बहुत ही ज्यादा, तो मतलब क्या हो गया आप भाई adverb लगा रहे हो। adverb सबसे प्यारा और सबसे मिलनसार आपका शब्द होता है जो हर शब्द को डिस्क्राइब करता है और अच्छे से बताता है हमें। और बेसिकली adverb का काम ही यही होता है, जैसा उसका नाम है adverb नाम है, वो वर्ब को हमारे द्वारा किए गए काम की थोड़ा सा तारीफ करता है या निंदा करता है, अगर हमने अच्छा काम नहीं किया तो बुराई करता है, ठीक। चलो भाई थोड़ा सा जंप करते हैं मस्ट do पे। मस्ट do तो करना ही पड़ेगा भाई, कंप्लीट चैप्टर अब नहीं किया तो कब किया।
Adverb, adverb is a word which modifies the meaning of a verb और another adjective used in a sentence. Adverb क्या करता है, मॉडिफाई करता है, मतलब थोड़ा सा और आपको डिटेल बताता है वो काम जो आपका हुआ है, वो काम कैसा हुआ है, ठीक, काम कैसा हुआ है। ये लड़कियां क्या कर रही हैं इस वक्त, they are dancing. What are they doing, they are dancing, right, they are dancing beautifully, बहुत ही खूबसूरती से। यहाँ हमने बोला बहुत ही ग्रेसफुली, बहुत ही ग्रेसफुली वो लोग डांस कर रही हैं। तो ग्रेसफुली वर्ड लगते ही क्या हो गया, इन लड़कियों के डांस के तरीकों को मैंने आपको बताया कि भाई कैसा डांस कर रही है, बहुत ही अच्छा डांस कर रही है, बहुत ही बकवास डांस कर रही है, कैसा डांस कर रही है, तो कैसा काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हो, बुरा काम कर रहे हो, बस एक ही चीज निकल के आएगी ना, वही आपका adverb होता है। वो काम कैसा हो रहा है, ठीक, अच्छा हो रहा है, बुरा हो रहा है, बढ़िया हो रहा है, खराब हो रहा है, धीरे हो रहा है, तेज हो रहा है, स्लोली, फास्टली, मतलब आपका जो भी ग्रेसफुली, ब्यूटीफुली, जो भी आपका काम जैसे हो रहा है उसको हम बोलते हैं adverb. ठीक, थोड़ा सा डिटेल देखेंगे तो adverb ऑफ मैनर आपका बेसिकली adverb ही होता है। Now adverb of manner describe how something happens. Adverb भी यही डिस्क्राइब करता है कोई काम कैसे हो रहा है, कोई काम आपका बेटा कैसे हो रहा है, कैसे। एडजेक्टिव क्या बताता था, एडजेक्टिव बताता था वो सामान आपका कैसा है। जैसे आपने बोला अक्सर मैम आपने मेरी लुक की तारीफ की, ठीक, मैम आप ब्यूटीफुल हो, मैम आप अगली हो, आप फैट हो, आप चब्बी हो, ये सब आपने मेरे लुक की बात की। फैट हो गया, ब्यूटीफुल हो गया, अगली हो गया, ये सब आपने मेरे लुक्स की बात की। जब आपने मेरी टीचिंग की बात की, वो टीचिंग मेरा काम है जो मैं कर रही हूँ, मेरे द्वारा किए गए कार्य है, ठीक, तो वो क्या हो गया, जब आपने मेरी ma'am you teach very well, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, ma'am you teaching is very, ma'am you teaching is beautiful, आपकी टीचिंग एकदम beautiful, ma'am you teach beautifully, आप बहुत ही खूबसूरती से पढ़ाते हो मैम, ठीक, तो ये क्या हो गया, ma'am you teach wonderfully, just best. आपने ये सब क्या किया, आपने मैम की जब टीचिंग की तारीफ की, मैम के द्वारा किए गए काम की जब आपने बात की, भाई वो काम मैम ने कैसा किया, तो वो आपका adverb हो जाता है। ठीक, एडजेक्टिव जब आपने पर्टिकुलरली एक पर्सन, नाउन या प्रोनाउन की आप बात करते हो वो होता है। adverb आपका जब आप किसी सामान की, सामान के द्वारा किए गए काम या किसी इंसान के द्वारा किए गए काम की जब आप तारीफ करते हो उसको आप बोलते हो adverb. ठीक, adverb. Now the story ends happily, देखो हर में एलवाई है, ठीक, हर में एलवाई है, ठीक, एलवाई का फंडा याद रखना हेल्पफुल हो सकता है आपके लिए बेटा आगे चल के बहुत ज्यादा। ठीक, वो काम कैसा हुआ, वो काम ब्यूटीफुली हुआ, वो काम ग्रेसफुली हुआ। adverb ऑफ मैनर बस यही बताता भाई वो काम कैसा हुआ, कोई भी काम जो आपने किया वो काम कैसा हुआ। एडजेक्टिव ऑफ मैनर क्या बताता था, वो सामान कैसा है, वो सामान कैसा है, उसने जो काम किया भाई नहीं, वो सामान कैसा है, बस ये बताता था। adverb आपका वो सामान ने जो काम किया है वो कैसा है, ठीक, उस सामान ने जो काम किया है वो कैसा है।
ठीक, now the story ends happily. Story भाई कैसे खत्म हुई? स्टोरी बहुत ही हँसी खुशी से खत्म हुई, हैप्पीली स्टोरी खत्म हो गई। कैसे खत्म हुई? हैप्पीली खत्म हुई। तो एक क्या हुआ, आपका काम कैसे हुआ भाई? हैप्पीली हुआ। माय फ्रेंड्स लाफ, मेरा दोस्त हंसा। कैसे हंसा? बहुत जोर जोर से हंसा। तो हंसना क्या है? आपकी एक्टिविटी है, आपका वर्ब है। कैसे हंसा आपका adverb हो जाता है। ठीक, adverb ऑफ मैनर मतलब वो काम कैसा हुआ है। द मैन रन्स क्विकली, वो बंदा दौड़ा। ठीक, वो बंदा क्या हुआ? दौड़ा। कैसा दौड़ा? तेज से दौड़ा। ठीक, अब देखो the man runs quickly, ma'am दौड़ के गई क्लास से बाहर। मैम कैसे दौड़ के गई? मैम बहुत तेज से गई, मैम एकदम स्लोली स्लोली गई क्लास से। स्लोली क्या है? स्लोली क्या है? स्लोली स्लोली गई। हाँ, स्लोली क्या है? क्या हुआ स्लोली? स्लोली आपका adverb हुआ। वो काम कैसा हुआ, वो काम आपका कैसा हुआ, ब्यूटीफुली हुआ, स्लोली हुआ, फास्टली हुआ, मतलब काम आपका हुआ कैसे। ठीक, काम की स्पीड क्या थी? हाँ, स्पीड की बात की तो स्पीड क्या थी, तेजी हुआ, धीरे हुआ, अच्छा हुआ, बुरा हुआ, जो भी हुआ भाई काम हुआ। ठीक, आई टाइटली, बहुत मैंने कस के जोरदार हग किया, मतलब मैंने बहुत कस के किसी को छपटा लिया। आई टाइटली हग्ड, तो क्या है? टाइटली। कैसे हग किया? बहुत ही जोरदार टाइटली। कैसा हग किया? टाइटली। अब फॉर एग्जाम्पल इमेजिन करो कि मेरी मम्मी है, सॉरी मम्मी, हाँ, आई हग्ड हर टाइटली, मैंने क्या किया? हग किया, छपटाया। कैसा छपटाया? हग्ड आपका क्या हुआ? एक आपका वर्ब हो गया, बहुत ही जोर से छपटाया, टाइटली। काम कैसे किया? बहुत ही जोर से एकदम टाइटली, तो क्या हो गया? ये आपका adverb हो गया, टाइटली आपका adverb हो गया। ठीक, समझ गए? वो काम कैसे आपने किया, कैसा आपका हुआ है। ठीक, एक सेकेंड यार, just give me a minute. बड़ा इसमें ना दूसरी आई थिंक फैकल्टी कोई पढ़ा के गई है, थोड़ा सा ना सफाई की जरूरत है इसको। हाँ, साफ साफ में पढ़ाओ तो मजा आता है, राइट। चलो हो गया, साफ हो गया, बस बस। हम्म, चलो कमिंग बैक, adverb आप समझ गए ना? adverb ऑफ मैनर क्या होता है? हाँ, adverb ऑफ मैनर भाई कोई काम आपका कैसा हुआ है, कैसा कैसा हुआ है, अच्छा हुआ है, बुरा हुआ है, जैसा भी हुआ है, एल वाई लगा होता है लास्ट में, तुम समझ जाओगे भाई। Ma'am is eating fastly, ma'am कैसे खाना खा रही है, मैम बहुत तेज तक, मैम इज मैम बहुत धीरे धीरे खाना खा रही है, मैम इज टीचिंग ब्यूटीफुली, मैम बहुत ही खूबसूरती से पढ़ा रही है। तो ब्यूटीफुली कैसा पढ़ा रही है? ब्यूटीफुली पढ़ा रही है। ये मैनर है, वो तो काम तुम्हारा कैसा हुआ है। ठीक, समझ गए? चलो, adverb of place, adverb of place always talks about the location. वो भाई उस जगह की, उस जगह की बात करता है।
जहां पे, जहां पे काम हुआ है, ठीक, जहां पे काम हुआ है। Please come here, please go there, I am standing here, I am eating there, ये सब क्या है? Adverb ऑफ प्लेस। आप बता रहे हो भाई मैं ये काम यहाँ खड़े होकर कर रहा हूँ, मैं आई एम स्लीपिंग हेयर, मैं यहाँ पे सो रहा हूँ, आई एम ईटिंग हेयर, मैं यहाँ खड़े होकर खा रहा हूँ, ठीक। वो काम जो, जो काम आपका, I am sleep, I am eating slowly, मैं धीरे खा रहा हूँ, तो आपका क्या है? मैनर, कैसा खा रहे हो? धीरे। कहाँ, कहाँ खा रहे हो? यहाँ खा रहे हो, वहां खा रहे हो, कहाँ? आप पूछोगे कहाँ पे एक्शन कहाँ पे हुआ है, तो एक्शन आपका भाई adverb ऑफ प्लेस बताता है। शी इज वेटिंग हेयर, ठीक, यहाँ पे। The book is over there, कहाँ पे रखी है? वहां पे रखी है, ठीक। प्लीज गो अपस्टेयर्स, प्लीज ऊपर जाओ, कहाँ पे जाओ? एक्शन कहाँ पे परफॉर्म करें, तो उस लोकेशन की बात करता है। द रैबिट हिड बिहाइंड, कहाँ पे छुप गया? पीछे, पेड़ के पीछे छुप गया। हाँ, द रैबिट हिड बिहाइंड, ये सब क्या बताती भाई? लोकेशन बताती, जगह बताती कि वो पर्टिकुलर जो आपका एक्शन है ना बेटा, वो कहाँ पे परफॉर्म किया गया, वो एक्शन हुआ कहाँ पे है, ठीक। adverb ऑफ टाइम, जैसा कि तुम्हें पता है टाइम, जैसा कि उसका नाम सजेस्ट करता है, adverb ऑफ टाइम जैसा कि बेटा उसका नाम सजेस्ट करता है, वक्त की बात करता है, समय की बात करता है, जो बहुत ही मूल्य होता है। समय की कोई कीमत नहीं होती क्योंकि समय अनमोल होता है, right. An adverb of time is a word that describe or modifies when an action occurs. भाई ये उस वक्त की बात करता है कि तुम्हारा जो एक्शन है बेटा कब हुआ है। It provide information about the thing. तुमने ब्रश किया, कब किया? सुबह किया। जो भी तुमने काम किया है वो कब किया है, काम के टाइम की बात बताता है ये, ठीक, काम के वक्त की बात बताता है ये, काम के टाइम की बात बताता है, ठीक। Now by tomorrow morning, by tomorrow morning I will be here. Here आपका कहाँ पे? हेयर मतलब adverb ऑफ प्लेस हो गया हेयर, ठीक। बाय टुमारो मतलब कल, तो आपका कल क्या हो गया? adverb ऑफ टाइम हो गया। कब आओगे? कब, तुम पूछोगे कब, देखो adverb ऑफ प्लेस में पूछते थे कहाँ, तो हेयर। adverb ऑफ मैनर पूछते थे कैसे या कैसा, तो तुम बोलते भाई कैसे ही पूछते थे, अच्छे से, धीरे से, तेजी से, ये सब adverb ऑफ मैनर। अब कब, कब आओगे, कल आऊंगा, ठीक। I went to India yesterday, मैं कल हिंदुस्तान गया, हालांकि हम तो भाई हिंदुस्तान में ही रहते हैं, अब कुछ लोग होते होंगे भाई I went to India yesterday, मैं कल इंडिया गया था, तो येस्टरडे कब गए थे इंडिया, येस्टरडे, मैं कल गया था। तुम्हारा एक्शन कब हुआ है, तुम्हारा काम कब हुआ है, किस टाइम हुआ है। She came here last night, बीती हुई रात को वो यहाँ पे आया था। कब आया था वो, लास्ट नाइट आया था। Are you doing anything tomorrow evening, क्या कल शाम को तुम कुछ कर रहे हो। टुमारो इवनिंग, कब कुछ कर रहे हो, टुमारो। जब तुम्हारा क्वेश्चन से तुम सेंटेंस से सवाल पूछोगे कब, और सेंटेंस जवाब दे देगा, समझ लेना adverb ऑफ टाइम की बात हो रही है। जो काम का टाइम बताता भाई, वो पर्टिकुलर काम तुम कब करने वाले हो। adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी, जैसा कि नाम सजेस्ट करता है, इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी और डिग्री सीता और गीता जैसी हैं, बच्चे कंफ्यूज्ड, एकदम हाइपर, नहीं आया समझ में, बकवास पढ़ा दी, बक बक बक। नहीं यार ऐसा नहीं है, अगर तुम ध्यान से ना बात सुनोगे तुम्हें सब समझ में आएगा। सब चीज में तुम लोग अगर जुड़वा हो अपने घर पे, तुम्हारी मम्मी कभी तुम्हें कंफ्यूज, कंफ्यूज नहीं होगी। क्यों? सब एक ही माँ के तो बच्चे हो, कंफ्यूज हो जाए तुम्हारे भाई बहन में, अगर खासा तुम ट्विंस हो तो और कंफ्यूज हो जाए। नहीं, सब में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है, आवाज में, बोलने में, चलने में। भाई ये तो तब भी adverb एडजेक्टिव बहुत डिफरेंस है, एकदम अलग अलग भाई हैं दोनों, ठीक, सौतेले हैं बिल्कुल एक दूसरे से, कंफ्यूजन हो जाता है बस आपको, तो उसको आपको ना ढंग से बेटा समझना है। Adverb of frequency, adverb of frequency always describe how often something occur, वो काम कितनी बार हो रहा है, फ्रीक्वेंसी भाई कितनी बार, ठीक, वो काम आपका कितनी बार हो रहा है। या तो फिर भाई तुमको पता है इतनी बार हुआ, डेफिनेट टाइम पे हुआ, या तो फिर तुम्हें इनडेफिनेट, तुम्हें नहीं पता भाई कितनी बार हो चुका है वो काम। फ्रीक्वेंसी मतलब english क्लास डेली होती है, english क्लास वीकली होती है, सिर्फ संडे संडे होती है, तुम्हें पता भाई कब होती है। फ्रीक्वेंसी कितनी बार वो काम हो रहा है, कितनी बार। यार मैं रोज बीमार हो जाता हूँ, मैं रोज कितनी बार बीमार होते हो, मैं रोज बीमार हो जाता हूँ, मैं रोज बीमार हो जाता हूँ। यार वो तो रोज चला आता है घर घूमने मेरे, यार मेरे घर में तो रोज मेहमान आ जाते हैं। भाई फ्रीक्वेंसी, वो काम तुम्हारा कितनी बार, बेटा तुम रोज नागा करते हो, बेटा तुम कभी कदार नागा करते हो स्कूल में, बेटा तुम रोज वीडियो को नहीं देखते हो, cheat sheet series की वीडियो आप स्किप कर दे रहे हो, बेटा आप रोज रोज ना डेली, ये सब क्या है फ्रीक्वेंसी बताता है भाई वो काम तुमने कितनी बार किया है। या साल में एक बार यार बैच लॉन्च होता है, ऐसा अगर हमने बोला, झूठ बोला, ऐसा नहीं होता। PW is always for you people, but हम तुमको एग्जाम्पल दिया, वो काम कितनी बार हो रहा है, उस काम की फ्रीक्वेंसी क्या है होने की, ठीक। Does not specify exact time बता देगा टुमारो टुडे ये वो, तो फिर भाई वो सब चला जाएगा उसमें टाइम में, ठीक। इसमें क्या होता है, एग्जैक्ट टाइम नहीं बताता, ठीक, इनडेफिनेट फ्रीक्वेंसी होती है, एग्जैक्ट तुम टाइम नहीं बता पाता, ये बस एक लमसम तुम्हें आइडिया देता है। adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी, सौ बात की एक बात, वो काम तुम्हारा कितनी बार, कितनी बार हो रहा है, ठीक, तुम बस क्वेश्चन यही पूछोगे कितनी बार। The sun always rises in the east, sun कितनी बार ईस्ट में निकलता है, the sun always rises in the morning, sorry लिखा है। तो सूरज कितनी बार उगता है? हमेशा उगता है यार सुबह के टाइम, तो ऑलवेज फ्रीक्वेंसी है ना, कितनी बार उगता है? हमेशा उगता है भाई, रोज निकलता है सूरज। We usually go shopping on Saturday, ठीक, एक तुम्हारा हम कभी कदार भाई शॉपिंग पे जाते हैं, अक्सर हम शॉपिंग पे जाते रहते हैं, वी यूजुअली, नॉर्मली, यूजुअली, कितनी बार तुम शॉपिंग पे जाते हो? यूजुअली जाते हैं यार। I normally ईट, मैं बस नॉर्मल एकदम, मतलब ठीक है भाई मैं अक्सर डिनर खाता हूँ। कितनी बार तुम डिनर रात में नौ बजे खाते हो? भाई नॉर्मली अक्सर मैं डिनर खाता हूँ यार रात में नौ बजे। इट हार्डली एवर रेन, भाई कभी कदार शायद बारिश हो जाए डेजर्ट के नीचे, शायद ही मैं कभी टॉप कर पाऊँ, शायद ही मैं कभी कभी टॉप कर पाऊँ। तो ये क्या है? इट हार्डली यार, कभी मुश्किल से भी यहाँ बारिश नहीं होती रेगिस्तान में, हार्डली कितनी बार बारिश होती, हार्डली यार कभी कदार, ठीक। फ्रीक्वेंसी मतलब कितनी बार वो काम आपका हुआ है। ही नेवर ईट्स स्पाइस, वो कभी नहीं खाता तीखा खाना, अब तीखा वो कभी नहीं खाता, नेवर क्या हो गया आपका फ्रीक्वेंसी। वो कब खाता है तीखा खाना? वो कभी नहीं खाता, ठीक। वो कितनी बार तीखा खाना खाता है? वो कभी नहीं खाता भाई, वो कितनी बार क्या कभी खाता ही नहीं। आई सेल्डम ईट आउट से मैं कभी कदार शायद ही बाहर, बाहर कभी कुछ खाता हूँ, ठीक। आई सेल्डम भाई मतलब मुश्किल से मैं शायद ही कभी कदार बाहर कुछ खाता हूँ, ठीक। तो वो काम कितनी बार हो रहा है आप पूछोगे सेंटेंस से भाई, वो काम आपका कितनी बार हो रहा है। अरे वाह क्या डिजाइन है, नाइस, आई लाइक इट। ये वाला क्या है? ये तो बास्केट था। अच्छा अब समझी, नहीं समझी, आहा समझी ना। अच्छा शेप में कलर भरता है वाला। चलो कमिंग बैक नाउ, वो काम बेटा आपका कितनी बार किस फ्रीक्वेंसी में हो रहा है, कितनी बार रिपीट हो रहा है, कितनी बार आपका हो रहा है या कितनी बार नहीं हो रहा है, कितनी बार वो काम हो रहा है, क्या फ्रीक्वेंसी है, कितनी बार वो काम आपका रिपीट हो रहा है बार बार, या कितनी बार हो ही नहीं रहा, मतलब होता ही नहीं है, एकदम ही नहीं होता, मतलब कभी बारिश होती ही नहीं है। आप एक फ्रीक्वेंसी बताते हो कि वो काम का होने का तरीका क्या है, कितनी बार होता है वो काम, कभी नहीं होता कि होता है कभी कभार, कि हाँ अक्सर होता रहता है आपके साथ, तो आप फ्रीक्वेंसी से आप उसके माध्यम से बताते हो। अब आगे डिग्री, अब हम डिग्री की बात करें तो तुम लोग याली डिग्री ना समझ लेना प्यारे बच्चों, है ना, डिग्री नहीं वाली डिग्री नहीं, डिग्री मतलब वो काम किस हद तक हो रहा है, how to what extent. Adverb of degree usually, usually express how much और टू what extent, किस एक्सटेंट तक वो काम हो रहा है, ठीक, समथिंग इज डन, किस एक्स-, मतलब किस हद तक वो काम हो रहा है, कितनी बार हुआ तो फ्रीक्वेंसी था, किस हद तक हुआ, उसकी सीमा क्या है, किस हद तक हुआ है, ठीक, किस हद तक हुआ। She is barely 14 years, भाई मतलब एक बेयरली 14 साल की है। The robe is not long enough, भाई रोब एकदम इतनी भी लंबी नहीं है, ठीक। शी इज वेरी टॉल, मतलब एक डिग्री बहुत ज्यादा लंबी है, किस हद तक बहुत लंबी है। शी इज सो ब्यूटीफुल, ये डिग्री बता रहा है, सो मतलब बहुत ही ज्यादा, कितनी ब्यूटीफुल है, बहुत ही ज्यादा, कितनी लंबी है, बहुत ही ज्यादा लंबी है। The rope is not long enough, rope भाई रस्सी उतनी भी लंबी नहीं है, ठीक। She is barely 14 years old, भाई वो मुश्किल से 14 साल की है, किस हद तक मुश्किल से यार, कितना ब्यूटीफुल है, बहुत, किस हद तक आपका वो काम हुआ है, ठीक, तब आप उस केस में भाई डिग्री का प्रयोग करते हो। How much to what extent, किस हद तक आपका वो काम हो रहा है बेटा। अब एडजेक्टिव adverb में हमेशा ध्यान रखना, this is a, this is a cute dog, ठीक, हमने एक डॉग की बात की जो बहुत ही ज्यादा क्यूट है, राइट, यही बोला ना, तो आपका क्यूट क्या हो गया, क्यूट आपका एडजेक्टिव हो गया। क्यों? क्योंकि ये आपका एक तरीके का कॉमन नाउन जो आपका है, जो आपका एक कॉमन नाउन है, ये इसके बारे में बता रहा है, ठीक। एडजेक्टिव क्या डिफाइन करता है, नाउन या प्रोनाउन को, ठीक। तो डॉग को, डॉग को डिफाइन करने के लिए जो वर्ड यूज हुआ है वो है क्यूट, तो क्यूट आपका बेटा एडजेक्टिव हो गया, राइट, एडजेक्टिव हो गया, ठीक। अब अगर हम बोलें this dog barks loudly, ये जो कुत्ता है ना बहुत जोर जोर भौंकता है, ठीक, हमने क्या बोला, ये जो कुत्ता है ना बहुत जोर जोर भौंकता है, तो हमने क्या किया, ये जो डॉग ने एक्शन, हमने डॉग को नहीं डिफाइन किया, हमने डॉग ने ये जो हमारा सब्जेक्ट था, जो हमारा नाउन था, इसने जो एक्शन डॉग ने क्या एक्शन परफॉर्म किया, वर्ब क्या किया, ये। अब डॉग ने जो काम किया, डॉग ने जो काम किया, हमने क्या किया, उसको डिस्क्राइब किया। किसकी हेल्प से? adverb की हेल्प से। ठीक, adverb एडजेक्टिव में बस यही फर्क होता है। adverb आपके किसी भी चीज के, किसी भी जानवर के द्वारा किए गए काम को डिस्क्राइब करता है, डिफाइन करता है, मॉडिफाई करता है। और एडजेक्टिव आपका बेटा उस इंसान को, उस सामान को, उस चीज को मॉडिफाई करता है जिसकी आप बात कर रहे हो सेंटेंस में। जब आप डॉग की लुक्स के बारे में बात कर रहे हो तो भाई आप एडजेक्टिव का प्रयोग, मगर जब डॉग ने भौं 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 भौंका तो आपने डॉग की भौंकने की, बार्किंग की बात की, वो कैसा भौंका, बहुत जोरदार भौंका, तो आप बेटा adverb की बात करने लगे। वैसे ही आप स्विच करके अपने grammar में, मैम आप बहुत सुंदर हैं, तो आपने मैम की लुक की बात की, मैम बहुत ब्यूटीफुल है, थैंक यू सो मच। बहुत बच्चे ये चीज़ बोलते रहते हैं बार बार, तो थैंक यू सो मच बच्चों। सब आपकी दृ-, आंखों की बात है, आपकी नज़र बहुत खूबसूरत है, आप लोग खुद दिल के बहुत साफ बच्चे हो ना, छोटे हो, दिल के एकदम मुलायम हो, पवित्र हो, तो तुम लोगों को इसलिए हर चीज़ ब्यूटीफुल दिखेगी, बहुत ही अच्छी चीज़ है वो चीज़। ठीक, अब जब आपको हमारी टीचिंग ब्यूटीफुल लगी तो आपने हमारे द्वारा किए गए काम की तारीफ की, जब आपने मैम की लुक की तारीफ की तो वो तो भाई एडजेक्टिव हो गया। जब आपने मैम के द्वारा किए गए काम किए, मैम की आवाज़ की, मैम ने जो भी काम किया आपने उसकी तारीफ की, तो भैया वो adverb हो गया बच्चा। ठीक, समझ गए? बस इतनी सी कहानी है adverb एडजेक्टिव की, कंफ्यूज मत होना। adverb आपका एक्शन, adverb आपके एक्शन को डिफाइन करता है, एडजेक्टिव आपके नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करता है, मॉडिफाई करता है और अच्छे से। ठीक, तो चलो बच्चों लेक्चर यही कंप्लीट होता है। तुम लोगों से मिलती हूँ मैं नेक्स्ट क्लास में। तुम लोग अपना ख्याल रखना, खुश रहना, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, और, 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 और बड़ों की इज्जत, छोटों से प्यार। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियोस में मेरे यार। जय हिंद, जय english.